संभल से बड़ी खबर, जहाँ पर दो दिन में दूसरी बार एनकाउंटर तो पच्चीस हजार का इनामी गिरफ्तार एनकाउंटर के दौरान एक बदमाश फरार हुआ है। तो संभल से ये बड़ी खबर, जहाँ पर दो दिन में दूसरी बार एनकाउंटर को अंजाम, इनामी और एक सिपाही को गोली लगी है। तो पच्चीस हजार का इनामी गिरफ्तार, एक बड़ी कामयाबी पुलिस को। एनकाउंटर के दौरान एक बदमाश हालाँकि फरार हो गया है। तो इस दौरान इनामी और एक सिपाही को गोली लगी है।
घंटे के अंदर संभल पुलिस ने दूसरी मुठभेड़ की है और जिसमें नाजिम पच्चीस हजार का जो इनामी है असमोली थाना क्षेत्र का रहने वाला था, उसकी चंदोसी पुलिस से मुठभेड़ हुई है और जिसके पैर में गोली लगी है और जवाबी कार्रवाई में एक पुलिसकर्मी भी घायल हुआ है। हमारे साथ इस समय बात करने के लिए एक्सक्लूसिव मौजूद हैं संभल के पुलिस अधीक्षक यमुना प्रसाद जी। उनसे जानेंगे किस तरीके से ये पूरी मुठभेड़ को अंजाम दिया गया है। सर, क्या पूरा मामला था?
पतरौवा चौराहा जो चंदोसी में पड़ता है, यहाँ पर पुलिस गश्त चल रही थी। इसी दौरान दो अपराधियों के आने की सूचना मिली, जिनको रोकने का प्रयास किया गया तो इन्होंने पुलिस पर फायरिंग किया, जिसमें हमारा एक कांस्टेबल रोहित घायल हुआ और इसी काउंटर फायरिंग में ये अपराधी भी घायल हुआ। दोनों को हॉस्पिटल भेजा गया। जब इनके बारे में जानकारी की गई तो पता चला कि ये नसीम नाम का अपराधी है, जो असमोली थाना क्षेत्र का रहने वाला है और नखासा थाना क्षेत्र से हमारे गैंगस्टर एक्ट में वांछित पच्चीस हज़ार का इनामी अपराधी है।
फिलहाल जो है इसके पैर में गोली लगी है जैसा कि बताया गया है और इसको जिला अस्पताल के लिए रेफर किया गया है। वहीं जवाबी कार्रवाई में जो कि पुलिसकर्मी भी इसमें घायल हुआ था। फिलहाल जो इसका साथी है वो फिलहाल बताया गया है किसी जंगलों में छुपा हुआ है, फरार बताया जा रहा है, पर उसकी तलाश के लिए लगातार पुलिस की तरफ से कॉम्बिंग जारी है। सहयोगी फिरोज के साथ मैं मोहम्मद सद्दाम, आर नाइन।